सुबह सुबह की भाग दौड़ में जब कुछ समझ ना आए कि नाश्ते में क्या बनाना है तो एक बार ये वाला kacche alu ka nashta ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बनने में बहुत ही आसान है। उसके लिए एक आलू को छीलकर इस तरह से मोटा-मोटा सा ग्रेट कर लेना है और ग्रेट करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर एक बाउल में इसको डाल देना है। बहुत कम ऑयल से हेल्दी और टेस्टी हम ये नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। उसके बाद तुरंत हमें इसमें डाल देना है दो से तीन चम्मच दही। अगर आपके पास दही है तो डालिएगा और अगर आपके पास दही नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से दही डालकर हमें इसको मिक्स कर देना है। तुरंत दही डालने से आलू के लच्छे बिल्कुल काले भी नहीं पड़ेंगे। देखिए मॉइस्चर यहाँ पर रिलीज़ होने लग गया है और दोनों चीज़ें आपस में बढ़िया से मिक्स हो गई हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च। अगर आपको हरी मिर्च नहीं डालना है तो आप लाल मिर्च या चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने एक छोटे साइज़ के टमाटर को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। साथ में मैंने ली है थोड़ी सी गाजर। वेजेस आपके पास जो भी हो वो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको कम चीज़ों में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। मेरे पास जो था वो मैंने डाल दिया है, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल दिया है। आप चाहें तो ढेर सारी वेजेस डाल सकते हैं, चाहे तो सिर्फ आलू से भी इसको बना सकते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को हमें यहाँ पे मिक्स कर लेना है। अच्छे से सारी चीज़ों का मॉइस्चर यहाँ पर रिलीज़ हो रहा है। तो यहाँ पर अब मैंने जो नेक्स्ट चीज़ ली है जो सभी के घरों में होती है वो है सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी नॉर्मल वाली सूजी ले ली है। सूजी आपका जो भी हो आप वही यूज़ कर सकते हैं। सूजी डालने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर एक चम्मच नमक भी साथ में ही ऐड कर देना है। अब क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स अभी करने से क्या होगा कि सूजी सारा का सारा मॉइस्चर एब्सॉर्ब कर लेगी और अच्छे से फूल जाएगी। यहाँ पे देखिए सूजी कितने जल्दी से सारे मॉइस्चर को एब्सॉर्ब कर लिया है, एकदम डो हमारा ड्राई सा हो गया है। तो अभी मैं क्या करूँगी, इसमें एक कटोरी मैंने सूजी ली थी तो एक ही कटोरी में पानी ले रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। हमें इसको फेंटते हुए मिक्स करना है, इससे क्या होगा, डो हमारा फ्लफी बनेगा, सब्जियाँ भी हल्की सी सॉफ्ट होने लग जाएंगी। तो बस हमें इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स करते जाना है, जिससे कि ये बढ़िया से, अ, डो हमारा एकदम सॉफ्ट सा हो जाएगा, बैटर हल्का सा फ्लफी हो जाएगा और सारी चीज़ें आपस में मिक्स भी हो जाएंगी। तो इसकी कंसिस्टेंसी अभी हल्की सी थिक ही है, क्योंकि हल्का सा वेजेस मॉइस्चर रिलीज़ करेंगी तो ये अपने आप ही थोड़ा सा और गीला हो जाएगा। अभी हमें क्या करना है, इसमें मसाले ऐड कर देना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा चम्मच ज़ीरा डाल दिया है। उसके बाद एक चुटकी का गरम मसाला डाला है। अ, बहुत ज़्यादा गरम मसाला हमें इसमें ऐड नहीं करना है। हल्का सा धनिया पाउडर डाल देना है। दो चुटकी मैंने यहाँ पर हल्दी ऐड कर दी हल्के से कलर के लिए। साथ ही टैंगी टेस्ट के लिए थोड़ा सा चाट मसाला, आप चाहें तो आमचूर पाउडर या नींबू का रस भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं मैंने इसमें, इसका अपना ही नेचुरल सा फ्लेवर आएगा एक अलग सा, तो हमें इसमें ढेर सारे मसाले ऐड नहीं करने हैं। अब बस इसको फेंटते हुए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और देखिए डो भी बढ़िया सा रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए रख देना है। अगर आपके पास टाइम है तो, टाइम नहीं है तो आप इसको तुरंत भी बना सकते हैं। पाँच मिनट में क्या होगा, सूजी बढ़िया से फूल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है, बट ज़रूरी नहीं है कि आप इसको रेस्ट पे रखें। अगर सुबह की भागदौड़ है ना तो आप इसको बिना रेस्ट के भी बना सकते हैं। लास्ट में मैंने इसमें डाला दो चुटकी मीठा सोडा जो खाने वाला होता है, ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दिया। अगर आपके पास सोडा है तो डालिएगा, अदरवाइज़ आप इसको प्लेन भी बना सकते हैं, बट सोडा डालने से हल्का सा हमारा नाश्ता स्पॉन्जी हो जाता है। तो बस हमें इसको अच्छे से मिक्स दे दिया है और हमारा बैटर एकदम से बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी रखनी है, बहुत ज़्यादा थिक या एकदम पतला सा नहीं रखना है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। अगर आपके पास छोटा पैन है तो छोटा पैन ले लीजिएगा, कढ़ाई ले लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर इस तरह का एक पैन लिया है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाला। बहुत कम ऑयल से, आप चाहें तो इसको दो चार बूंद ऑयल से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। एकदम हेल्दी टेस्टी ये बनकर तैयार होगा। उसमें डाल देना है थोड़ी सी राई, और राई जब हल्की सी तड़कने लग जाएगी ना, तब हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है हमारा ये बैटर। तो सारा का सारा मैं बैटर डाल दूंगी। कंसिस्टेंसी आप इसकी देख सकते हैं, एकदम पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। बस इसे हमें अच्छे से फैला देना है। आप चाहें तो इसको तड़का पैन में भी बना सकते हैं। सुबह सुबह की भागदौड़ में समझ नहीं आता कि क्या बनाएं, ऐसा मन होता है कि कुछ ऐसा इंस्टेंट नाश्ता बन जाए कि जो एक बार में ही बनकर तैयार हो जाए, बहुत ज़्यादा टाइम भी ना लगे और बहुत ज़्यादा मेहनत भी ना लगे। तो एक बार ये वाला नाश्ता ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अच्छे से इवनली इसको फैला देना है और उसके बाद मैं क्या करूँगी, इसको ढक देना है और ढक करके तीन मिनट के लिए इसको पका लेना है मीडियम फ्लेम पर। तीन मिनट में ही क्या होगा, आप रिजल्ट देखिए, ऊपर से एकदम ड्राई हो गया है और नीचे से बढ़िया सा सिक गया है। आप इसको इस तरह से बना कर रख दीजिएगा और दूसरे काम करने लगिए। चाहे तो रात में घोल बना कर रख लीजिएगा, सुबह इसको इंस्टेंट बना सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन के लिए बहुत ही बढ़िया हेल्दी टेस्टी नाश्ता है। अभी इसको पलटने के लिए हल्का सा ये बड़ा है तो मैं क्या करूँगी, इस तरह से एक प्लेट ले लूँगी और उस पर इस तरह से रख कर पलट दूँगी। नीचे से आप देख सकते हैं कितना बढ़िया क्रिस्पी सा सिक गया है। अगेन मैंने यहाँ पर हल्का सा ऑयल डाल दिया है, आप चाहें तो बिना ऑयल के भी इसको बना सकते हैं। और यहाँ पर फिर से थोड़ी सी राई डाल दूँगी और दूसरी तरफ से भी इसको रख देना है और इसको हल्का सा और क्रंची होने तक सेंक लेना है। बहुत ही टेस्टी हेल्दी ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार होता है। कभी अचानक से मेहमान भी आ जाते हैं ना, तो आप ये वाला नाश्ता उनको बनाकर दीजिएगा, बहुत ही टेस्टी हेल्दी बनकर तैयार होता है। दो मिनट तक और सेंक लेंगे और पाँच मिनट में ही अच्छे से ये सिक जाएगा। आराम से आप पाँच दस मिनट में इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। बढ़िया से पीसेस में कट कर लेना है। तो लीजिए इंस्टेंट हमारा आलू सूजी का नाश्ता बनकर तैयार है। इसको ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, बहुत अमेजिंग क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।